अपने ही खाते में जमा पैसा निकालने के लोगों को युद्ध जैसी तैयारी करके घर से निकलना पड़ रहा है, मगर बैंकों की भीड़ देखकर हिम्मत टूट जाती है। तो वहीं तमाम एटीएम और बैंकों में मारपीट का भी आलम दिखाई दे रहा है। लोग आपस में लड़ भिड़ रहे हैं, पुलिस से हाथापाई हो रही है। लात घूंसे, लाठी और पत्थर, कैश पाने के लिए सब कुछ इस्तेमाल किया जा रहा है।
नोटबंदी के फैसले के बाद कैश की किल्लत से देश रोजाना जंग लड़ रहा है। अपना ही पैसा बैंक और एटीएम से निकालने के लिए लोगों को मारपीट, पथराव और लाठी तक खानी पड़ रही है। देश के हर शहर और कस्बे में कैश पाना किसी मुसीबत से कम नहीं है। महाराष्ट्र के भिवंडी में जनता पर लाठीचार्ज हुआ, तो वहीं यूपी के गाजियाबाद में कैश के लिए लंबी लाइन में खड़े लोगों ने पुलिस के लाठीचार्ज के बाद पथराव कर दिया। बिहार के नालंदा में नोट बदलवाने के लिए इंतजार करने वाली महिलाओं ने गुस्से में सड़कें जाम कर दी। पश्चिम बंगाल के हुगली में बैंक की लाइन में खड़े लोगों को बेकाबू मेटाडोर ने टक्कर मार दी। भिवंडी के पंजाब नेशनल बैंक के सामने लाइन में खड़े होकर लोग पाँच सौ और एक हजार के नोट बदलवाने के लिए अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे। लोगों का धैर्य जवाब दे रहा था, जिस पर पुलिस ने उन्हें काबू करने के लिए लाठीचार्ज कर दिया। कल्याण नाका लाहौटी कंपाउंड के पास हुए लाठीचार्ज के बाद लोगों में भगदड़ मच गई। बिहार के नालंदा में पोस्ट ऑफिस में नोट बदलवाने पहुंची महिलाएं कई घंटे से लाइन में खड़ी थी। उनका आरोप है कि डाकघर के काउंटर थोड़ी देर के लिए खुलते हैं और फिर बंद हो जाते हैं। कैश की कमी का हवाला दिया जाता है। इसी बात पर महिलाओं का गुस्सा भड़क उठा और उन्होंने सड़क पर जाम लगा दिया।
नौ बजे नौ बजे से खड़े हैं। अब क्या बोल रहा है? नहीं, नहीं, अभी तक पैसा अंदर ही अंदर पैसा बांट के सब खत्म कर दिया। दो सौ तीन सौ दे रहा है, उसको पैसा बांट के सही चला जा रहा है। क्या करें बच्चा?
यूपी के गाजियाबाद में बलराम नगर की पीएनबी ब्रांच पर नोट बदलवाने के दौरान खूब हंगामा हुआ। भारी भीड़ को काबू करने के लिए कड़ी मशक्कत कर रही पुलिस ने लोगों पर लाठीचार्ज कर दिया।
इसी बात पर लोग भड़क उठे और पुलिस पर पथराव कर दिया। भगदड़, हंगामे और पथराव में तीन महिलाएं घायल हो गईं। यूपी के बाद।